अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। Welcome back to my channel dawoodvlogs। आज का जो मेरा व्लॉग है वो बड़ा ही मज़ेदार है। ये मेरे हस्बैंड हैं और ये सुबह सुबह नौ बजे छील रहे हैं करेले, क्योंकि जब ये नाश्ते के लिए दूध लेने गए थे चाय बनाने के लिए तो ये साथ में सब्ज़ी भी ले आए थे। मैं अब बनाऊंगी नाश्ता और मेरे नाश्ता बनाने तक ये करेंगे करेले साफ़। तो जब तक ये करेले साफ़ कर रहे हैं, इनको छील रहे हैं, तब तक मैं बनाऊंगी नाश्ता और फिर हम सब मिलकर करेंगे नाश्ता। वैसे मेरे husband so loving so caring, मेरा साथ देते हैं हर चीज़ में और मेरी केयर भी करते हैं। जब मैं अकेली काम करती हूँ तो मेरी हेल्प भी करते हैं। किस किस के हस्बैंड्स अपनी वाइफ की हेल्प करते हैं मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। देखिए कितने अच्छे तरीके से साफ़ कर रहे हैं, बीच में इसके करेले के बीच में से इसके बीज भी निकाल रहे हैं, एक साइड पर कर रहे हैं। और फिर इसके बाद हम नमक लगाकर करेलों को थोड़ी देर के लिए धूप में रखेंगे ताकि इनमें जो कड़वापन होता है वो ख़त्म हो जाए। फिर उसको करेंगे वॉश। और देखिए मेरे हस्बैंड कर रहे हैं और जब तक घर पे हैं तब तक मेरा हाथ बटाते रहते हैं। और दाऊद को बहुत गर्मी लग रही है, दाऊद शर्ट उतार के खड़े हुए हैं, नाश्ते का वेट कर रहे हैं। यहाँ पर मैं बना रही हूँ नाश्ता। रोटी बेली है मैंने और एक पराठा तवे पर डाला हुआ है। और देखिए यहाँ पर मेरा पराठा बनने को है, मैंने ऑयल डाल दिया है, अब मेरा पराठा बन गया है। अब मैं बच्चों को दूंगी नाश्ता। एंड ब्यूटीफुल व्यूअर्स, करेले तो इन्होंने पील कर लिए और साथ में बन गया है नाश्ता। अब हम लोग बैठ के करेंगे। दाऊद नाश्ता सही बना है? नाश्ता सही बना था? हाँ, बोल क्यों नहीं रहे? नाश्ता सही बना था?
बिल्कुल नाश्ता, हेलो गाइस, नाश्ता बहुत अच्छा बना है। ये बाहर से चने भी लेके आए थे और रात का चिकन का सालन भी पड़ा हुआ था। हम लोग खा रहे हैं, बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। और ये चाय इतनी मज़ेदार बनी है, चाय अभी पियेंगे, उसके बाद घर के कुछ काम है वो निपटाएंगे।
<laughs>
आपसे कुछ मिलते हैं थोड़ी ब्रेक के बाद। Okay bye.
तो करेले हमारे हो रहे हैं कटिंग,
Apple G R A P O S
और कटिंग होने के बाद हम इसको आधे घंटे नमक लगाकर धूप में रखेंगे ताकि ये नरम हो जाएंगे और इनकी सारी कड़वाहट भी निकल जाएगी।
O
ये जो कड़वे होते हैं ना इतने ज़्यादा। और फिर हम इसको तेल में डीप फ्राई करेंगे और फिर इसको ऑनियन में और टोमेटो में इनको पकाएंगे।
E C dog cat cow N O N O nano nano taxi.
इन करेलों को तो जैसे भी बना लो ये वैसे ही अच्छे लगते हैं, चाहे वो चने की दाल में हो, कीमे में हो या फिर प्याज टमाटर में क्यों ना हो।
मैं क्या पढ़ाऊं? मैं लूंगा। मैं
चले गाइस, मैं भी थोड़ा सा फिर काम कर लूँ, फिर हम लोग रेसिपी शेयर करेंगे आपसे करेलों की। तो हम लोगों ने कर लिया है नाश्ता। अब नाश्ते के बाद मैं काट रही हूँ ऑनियन और mere hubby बना रहे हैं मेरी मूवी। तो मैं ऑनियन काट रही हूँ, इनको ना मोटा काट रही हूँ ना इतना पतला काट रही हूँ, सिर्फ दरमियाना काट रही हूँ, नॉर्मल साइज़। मैंने फोर ऑनियंस लिए हैं और मैं इनको काट रही हूँ। और इनको काटने के बाद मैं टोमेटो लूँगी। टोमेटो <clears throat> टोमेटो को मैं काट कर इनके छिलके उतार कर पकाती हूँ, क्योंकि फिर ये सालन में ऊपर ऊपर छिलका आ जाता है तो फिर वो मुंह में आ जाता है, तो इसलिए मैं छिलका उतार कर टमाटर डालती हूँ सालन में। कौन कौन छिलका उतार कर टमाटर डालता है मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अब मैं लूँगी एक फ्राई पैन में ऑयल, और ऑयल गर्म होने के बाद मैंने ये देखिए करेलों को वॉश कर लिया था और मैंने इनको खुले बर्तन में डाल दिया ताकि नीचे से इनका पानी भी निकलता रहे। और अब मैंने डाल दिए हैं यहाँ पर फ्राई पैन में करेले। अब इनको गोल्डन सुनहरा होने तक मैं इनको फ्राई करूँगी। फ्राई करने के बाद मैं जो भी मसाला है इसमें ऐड करूँगी। ये मेरे पास थे एक किलो करेले। और अब यहाँ पर हो चुके हैं करेले ब्राउन, लाइट ब्राउन। तो अब इनको मैं ब्राउन करने के बाद एक अलग बर्तन में इनको निकाल लूँगी और इसी ऑयल में मैं डाल दूँगी प्याज। आप करेले किस तरह बनाते हैं अपनी रेसिपी शेयर करें और मुझे कमेंट्स में बताएं। अब ये बचे हुए गरम तेल में मैं डाल दूँगी प्याज और इसको करूँगी सुनहरा ब्राउन। अब मैंने डाले हैं टमाटर, अदरक लहसुन का पेस्ट, हरी मिर्च, लेमन जूस और मैंने उसमें डाल दी करेले। उनको पाँच से छः मिनट तक मैंने पकाया और उसके बाद चूल्हा बंद कर दिया। आपको आज का मेरा व्लॉग विद करेले की रेसिपी के साथ कैसा लगा लाइक्स करें और कमेंट्स बॉक्स में बताएं मेरी रेसिपी कैसी लगी और चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें। बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आज की वीडियो यहीं तक की थी। नेक्स्ट वीडियो के लिए खुदा हाफिज़, बाय बाय।